नमस्कार, Kuber Accounting Top Team Map का स्वागत हैं, आज के वीडियो में हम देखेंगे, Cells Report Kuber में कैसे यूज़ कर सकते हैं, पहले हम उसका सेटिंग उन कर लेते हैं, सेटिंग उन करने के लिए, सेटिंग में कम्पनी सेंटर, उसमें, G Master Reports में जयना है, उसमें यहाँ पर उप्सन दिया गया है Sales cement Report, यहाँ जो जो अप्सन है, rooted sales sales and purchase entry, यानि कि sales and purchase दोनों की entry में अपको sales meant पुछेगा, उसके बाद है sales entry, only sales entry में salesman पुछेगा, उसके बाद है purchase entry, उसमें सिर्फ purchase entry में ही salesman पुछेगा, और last वाला option है only on accounts, यानि कि आप जब party add करने हैं, वहाँ पे salesman पुछेगा, उस party के लिए वो salesman fix हो जाएगा, यहाँ पे हम select कर रहे हैं, yes sales and purchase entry, उसको select करके, okay पे press करना है, उसके बाद yes, software एक बार reload करना है, पहले ह purchase भी add करते है, bill tab select करनी है, उसके बाद voucher date, voucher number, bill date, bill number, यहाँ पे party select करनी है, उसके बाद product select करनी है, उसकी quantity add करनी है, अभी product add हो जाने के बाद time की press करनी है, रिमार्क में bill के हिशाब से कुछ remark add करना चाहें, तो कर शकते हैं, उसके बाद enter की press, आप यहाँ पे देख शकत यहाँ पे F3 new पे click करना है, यहाँ फिर shortcut की F3 भी press कर शकते है, यहाँ पे salesman का name enter करना है, उसके बाद उसका commission share करना है, और sell button पे click करना है, अब देख सकते हैं, यहाँ पे salesman add हो चुका है, अभी हम दूसरा एक salesman add करते है, एक त्री बटन press करेंगे, यहाँ पे salesman का name enter करे इसका commission add करके save करना है, अभी हमने 2 salesman add किया है, अभी हम इस purchase bill में ABC salesman select करते हैं, और save button पे click करना है, अभी हम एक sales bill add कर लेते हैं, bill tab select करना है, bill date enter करनी है, उसके बाद voucher number party select करके enter करना है, product select करनी है, यहाँ पे quantity add करनी है, सबी product add हो जाने के बाद, tape की press करनी है, इस bill के regarding कुछ remark add करना चाहें तो कर सकते हैं, उसके बाद enter की press करनी है, आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमारे salesman का box open हो चुका है, इसमें हम दूसरा salesman select कर लेते हैं, और save button पे click करते हैं, report menu में यहाँ पे special report, उसमें यहाँ पे option मिल चाहेगा salesman report का, आपको यहाँ पे salesman select करना है, और ok button पे click करना है, उसके बाद यहाँ पे from date to date enter करनी है, यहाँ पे आप group city area और accounts का select करना चाहें, तो कर शकते हैं, उसके बाद ok पे press करना है, अभी हम इस report का preview देखते हैं, आप देख शकते हैं, आप देख सकते हैं, आप salesman के entry की थी, वो यहाँ पे आ चुकी है, और इस bill के सारे details पे आपको यहाँ पे मेंच आएगी, इस तरह हम ABC salesman select करता हैं, और उसका report देखते हैं, आप देख सकते हैं, हमने जो purchase bill add की है, वो यहाँ पे आ चुका है, और उस bill के सारे details यहाँ पे आपको मेंच आएगी, आप आपको बेर में salesman का use easily कर सकते हैं, और salesman wise report की देख सकते हैं, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद,